Hello everyone, welcome to our channel. आज हम आपके लिए लाए हैं 10th क्लास हिस्ट्री का lesson number first. Question number first के दो पार्ट में ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ part number third, the Greek war of independence. अब ये जो वार थी, अब ये इंडिपेंडेंस की वार जो थी वो किसके द्वारा चालू की गई थी सक्सेसफुली? ग्रीक जो रेवोल्यूशनरीज थी, ठीक है। 1821 और 1829 के बीच में ये वार छिड़ी थी, शुरू हुई थी। किसके अगेंस्ट में? ओटोमन एम्पायर के अगेंस्ट में। जो ग्रीक क्रांतिकारी थे उन्होंने 1821 और 1829 के बीच में क्या किया, ओटोमन एम्पायर के अगेंस्ट एक वार छेड़ी, जो किसके लिए थी? इंडिपेंडेंस के लिए थी, ठीक है। अब जो ग्रीक्स थे वो किसके द्वारा, उन लोगों को जो वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज थी उनके द्वारा उनको ग्रीकों को क्या मिली? सपोर्ट मिली, ठीक है। अब जो वहाँ के पोइट और जो आर्टिस्ट थे उन्होंने ग्रीक को क्या कहा गया? क्रेडल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन, मतलब पालना, पालना क्रेडल क्या होता है? जिसमें छोटे बच्चे को झूला, जिसमें बच्चा सोता है उसको, ठीक है। ग्रीक को कंसीडर किया गया क्रेडल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन। और फाइनली क्या हुआ कि ट्रीट, एक ट्रीटी पास की गई 1832 में कॉन्स्टेंटिनोपल, और रिकॉग्नाइज्ड ग्रीक को क्या करी, उसमें ट्रीटी में क्या रिकॉग्नाइज किया गया? ग्रीक को कंसीडर किया गया एक इंडिपेंडेंट नेशन, मतलब एक इंडिपेंडेंट नेशन कंसीडर कर दिया गया। अब सेक-, फोर्थ पार्ट है हमारा Frankfurt parliament. अब Frankfurt parliament क्या थी? ये एक ऑल जर्मन नेशनल असेंबली थी, ठीक है, जो किनके द्वारा फॉर्म्ड की गई थी, किनके द्वारा बनाई गई थी? मिडिल क्लास लोग थे, जो प्रोफेशनल, जो मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स थे, जैसे बिजनेसमैन और प्रोस्पर जो आर्टिशियन थे, जो डिफरेंट जर्मन के क्षेत्र जो थे उनसे बिलोंग करते थे। मतलब कि जर्मन नेशनल असेंबली बनाई गई थी मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स के द्वारा, जो कि किससे बिलोंग करते थे? डिफरेंट जर्मन रीजन्स के, जो जर्मनी के डिफरेंट डिफरेंट क्षेत्र थे उनसे बिलोंग करते थे। अब उसमें क्या कहा गया, ये कहाँ पे कन्विंस्ड हुई? 18 मई 1848 में बुलाई गई चर्च, एस्टीपाल चर्च जो था फ्रैंकफर्ट की सिटी में, वहाँ पे इसको बुलाया गया, ठीक है। और इसमें क्या किया गया, इसमें एक, इस असेंबली ने क्या किया, एक कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया, ठीक है, जर्मन नेशंस के लिए। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब एक कानून को ड्राफ्ट किया जर्मन नेशंस के लिए, जिसका हेड क्या था, जो किसके द्वारा है, मोनार्ची सब्जेक्ट टू पार्लियामेंट, मतलब मोनार्च वहाँ का जो राजा थे उनके द्वारा ये हेडेड की जाती थी, मतलब उनके हेड वो थे, और ये सब्जेक्ट क्या था, पार्लियामेंट, इसका सब्जेक्ट जो था सब्जेक्ट टू ए पार्लियामेंट, ठीक है, उन, ठीक है। अब क्या हुआ कि इसने काफ़ी ज़्यादा अपोजिशन को फेस किया, जो वहाँ के एरिस्टोक्रेसी थी और जो वहाँ का मिलिट्री थी, उन्होंने इस जनरल जो जर्मन की नेशनल असेंबली थी इसको क्या किया, अपोज किया, और ये डोमिनेट की गई मिडिल क्लास के द्वारा।
इसलिए इसने अप, इसीलिए इसने अपना मास सपोर्ट जो था वो खो दिया। मतलब पहले सभी लोगों ने इसका सपोर्ट किया, लेकिन बाद में जो जर्मन की एरिस्टोक्रेसी और मिलिट्री थी उसने भी उसको अपोज करना शुरू कर दिया, उसके अगेंस्ट हो गए, और मिडिल क्लास भी इस, इस मिडिल क्लास ने भी इसको डोमिनेट करना शुरू कर दिया, जिसके कारण इसका जो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल रही थी इसको वो ख़त्म हो गई। और बाद में क्या इसको डिसबैंड कर दिया गया थर्टी फर्स्ट मई एट्टी फोर्टी नाइन में फोर्सफुली इसको क्या कर दिया गया, डिसबैंड कर दिया गया। अब फिफ्थ है इसका part, the role of women in nationalist struggles. अब जो औरतें थी, जो वुमेन्स थी, उन्होंने क्या रोल प्ले किया। अब जो आर्टिस्टिक जो रिप्रेजेंटेशन थी फ्रेंच रेवोल्यूशन की, उसने उसमें क्या हुआ, शो करा उसमें कि मैन और वुमेन ने इक्वली पार्टिसिपेट किया था इस मूवमेंट में, ठीक है। अब जो लिबर्टी थी, लिबर्टी को पर्सोनिफाइड किया गया था एज ए वुमेन, मतलब वहाँ पे लिबर्टी को क्या कंसिडर किया गया था, एज ए वुमेन के रूप में उसको पर्सोनिफाइड किया गया था। और उन्होंने क्या बोला था, liberal nationalism propounded the idea of universal suffrage. और जो लिबरल नेशनलिज्म थी उसने किस आइडिया को दिखाया कि ये यूनिवर्सल सफरेज है, वुमेन, इसलिए वुमेन को क्या करना चाहिए, वुमेन ने क्या किया, वुमेन ने एक्टिव पार्टिसिपेशन किया नेशनल मूवमेंट जो हुए थे यूरोप में, ठीक है। यूरोप में जो भी नेशनल मूवमेंट्स हुए उसमें वुमेन्स ने क्या किया, बढ़ चढ़ कर भाग लिया, ठीक है। अब उन्होंने नेशनल स्ट्रगल्स में भी पार्टिसिपेट किया, ठीक है। उनको क्योंकि वहाँ पे उनको लिटिल जब बिल्कुल भी नहीं पॉलिटिकल जो एक्टिविटीज़ होती थी उनमें उनको पार्टिसिपेशन नहीं दिया जाता था, ठीक है। जैसे कि Frankfurt parliament जो थी उसमें किसी where women were admitted only as observer, मतलब उनको सिर्फ एज अ ऑब्जर्वर वहाँ पे, मतलब एज सिर्फ वो ऑब्जर्व करने के लिए वहाँ पे जो विजिटर की गैलरी थी वहाँ पे स्टैंड हो सकती थी, मतलब उनको एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं थी, वो एज अ ऑब्जर्वर ही वहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते थे।